सो गाईज आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कुछ इस टाइप का रामनौमी AI फोटो इडिटिंग जैसा कि आप सबको पता ही होगा कि रामनौमी जल्द ही आने वाला है तो आपको भी इस तरह का अपने नाम के साथ फोटो क्रियेट करके इस्टाग्राम पर अपलोड करना है तो इस वीडियो को लाज तक देखते रहना तो चलिये आज के इस वीडियो को Start करते हैं ओके तो इमेज क्रियेट करने के लिए गूगल को Open करके सर्च करना है बिंग इमेज क्रियेटर और पहले वाला वेफसाइट पर किलिक करना है अब दोस्तों आपके मोवाईल में इस तरह का इंटेफेस खुलेगा तो अगर आप इस वेफसाइट पर फर्स टाइम आये होंगे तो आपको इस वेफसाइट में सिंगिन करना पड़ेगा सिंगिन कैसे करना है उस वीडियो का लिंक डिस्क्रेप्टन में है आप उस वीडियो को देखकर सिंगिन कर सकते हैं सिंगिन करने के बाद इस बॉक्स में प्रॉम्ट लिखना है प्रॉम्ट कहां से कॉपी करना है वीडियो में आगे बताने वाला हूँ तो prompt paste करने के बाद यहाँ पर लिखा मिलेगा your name तो इसको cut करके आपको अपने नाम को लिखकर create पर किलिक करना होगा तो उसके बाद यहाँ पर 4 image बनकर आ जाएगा तो इस image पर किलिक करके 3.पर किलिक करके image को download कर लेना है अब चलिए बताते हैं prompt कहां से copy करना है prompt copy करने के लिए google copy करके search करना होगा एके technical आदित्या इतना search करने के बाद इस दूसरे नमबर वाले website पर किलिक करना होगा उसके बाद इस तरह का इंडर्थस खुलेगा तो अगर आपको ये वाला post यहाँ पर नहीं दिखे तो सिंप्लिसाइज सर्च वाल आइकन पर किलिक करके सर्च करना है राम नम्मी AI Photo Editing Prompt 2024 इतना search करने के बाद ये वाला post आपके सामने open होगा तो इस post पर किलिक करना है उसके बाद थ्वासन नीचे के तरह पर स्कॉल करके आना है तो आपको ये वाला prompt यहाँ से कोपी कर लेना है